यहां पर हम बहुत बार देखते हैं कि मार्केट जब gap up open होता है तो gap up open होने के बाद हमें कुछ भी trade करने का मौका नहीं मिलता है क्योंकि हम तो retailer है यहां से इतना gap up open हुआ था यह bank nifty आज बिल्कुल यह 310 तो यह इसका closing price है लेकिन यह तक्रीबर 500-500 point gap up open हुआ था अब मैंने एक चीज़ देखा है मार्केट में आप न स्ट्राइक प्राइस पर चेक कर सकते हैं कि 44 सब का स्ट्राइक प्राइस मैं देखता हूं यहां पर तो मुझे यह समझ में आ गया कि यहां से देखिए gap up open हुआ 500 सा सीधा 4500 ठीक है जब gap up open हुआ है तो इसने टॉप बनाया 4500 का और धीर धीर नीचे आया और यह साड़े 9 से 10 बजे के बीच का यहां एक low बनाता है बाजार अगर उपर जाने वाला है बाजार क्या वो particular strike price जो है अगर उपर जाने वाली है तो वो पाउने 10 से 10.5 बजे क आती हैं यहां पर मैं एक trade लेता हूँ कि मेरा तो target है 2% अभी तो मैंने 1% ही कर दिया है क्योंकि मैं 4 months में double की source लेके चल रहा हूँ पहले मैं 2 months में double की source लेके चल रहा था तो अभी मैं 4 months लिया हूँ और ज्यादा time लिया हूँ इसलिए मेरा profit का margin है वो 1% ही रह गया है तो मुझे 1% कही पर भी मिलता है लेकिन मुझे चाहिए था without stop loss 1% का trade कहा मिलेगा तो मुझे पाउने 10 से साड़े 10 बजे के बीच में यह नहीं देखना है कि market में गिरावट है या फिर TG है है ना मंदी TG नहीं देखना है यह देखना है कि gap up कौन सा गया है और धीरे धीरे धी अनिची आया लेकिन बाजार तो निचे आने के लिए तैया नहीं ना defensive निचे और लिफटीं यह फिर बैंक निचे आने के लिए तैयर नहीं है कौल नीचे आ रहा है इसका मितलब क्या है कभी ना कभी उपर जाए गई वो श्टेडिंग सेशन के दौर्ण तो यह 11-30 बज लिकूं तो यह है अब दूसरा है यह तो चवालिस सव का है अब देखिए बादार उपर था गैप उपन हो गया आप सवालिस सव का पूट देखते हैं पूट में कोई भी इस तरह का हमको हरकत नहीं है ठीक है मेरे को पूट साइड में कोई भी इस तरह के हरकत नहीं मिली है यहां पर कोई भी दस बज़े के आसपास, आड़ दस बज़े के आसपास, एक लो नहीं बना है, यहां पर higher highs में ही गया है, ठीक है, तो यह मेरे काम का चार्ट नहीं था, मैंने इसको छोड़ दिया है, जबकि मैं gap up open होने के बाद में, यह put side में ही, ज्यादा interest रख रहा था, क्योंकि थोड़ी सी गिरावट होगी बोलके, लेकिन वो candle नहीं बनाना, पैटर नहीं बनाना हो, तो यहां पर दिखिए, चावालिस दोसो, तो यहां पर दिखिए gap up गया, काफी gap up गया, मतलब 200 से सीधा, 400 हो गया, डबल हो गया, वो तो चलो डबल हमारे, मेरे बस का, वो चाड़ी candle है, तक दस बच के तीस मिनिट का चाड़ी candle है, तो देखा कि लो बन गया है, तो मुझे लगा चलो, यहां पर भी खरदरी का मौगा बन सकता है, लेकिन मैंने अल्रेटी टेट ले लिया था, और प्रफिट भी ले लिया था, तो लेकिन मैंने अब्जर्व किया, कि हाँ यह देखें, यहां पर यह लो बन रहा है, पूट सैड में लो नहीं बन रहा है, जब कि बादार उपर है, तो इसका मतलब यह थोड़ा सा नीचे आएगा और वापस से उपर जाएगा, तो यह मेरे सबज में आ गया, ठीक है, और पूट सैड में तो कहीं पर भी लो नहीं था ही नहीं तो इससे ये भी अंदाजा लगता देखिए चावारी 200 के पूट में देखेंगे तो यहां पर भी मैं देखा कि यहां पर low नहीं बना है ठीक है इस low की बात नहीं कर रहा हूं, यह दो टेड़ बज़े के बाद का लो है, यह मेरे काम का नहीं, क्योंकि मैंने जो observation की है, कई मैंनों से कई मैं देख रहा हूं, तो मैं देख रहा हूं, दस बज़े के आसपा, ऐसी हर्कत मुझे देख थी, यहां पर भी, बाजार, बाजार में एक यहां हाई बनाया लेकिन धीरे जरी नीचे नहीं आया उसी केंडल से नीचे आया और जबकि बाजार उपर जा रहा था तो यह कॉल भी उपर उपर जा रहा था तो यह लो नहीं बना पाया एक्चुली इस कॉल ने ऐसे ऐसे आना चाहिता है ना जहां पर भी पाउने दस से साड़े 10-11 बजे के आसपास में या फिर पाउने 10 बजे के आसपास में लेकिन यहां नहीं बना है इसलिए नहीं बना है यहां पर भी देखिए चावाली 300 का कूट मौका कहीं पर भी नहीं बना है वो इसलिए नहीं बना है क्योंकि बाजार फुल बुलिश था फुल बुलिश था बा पर gap up open हुआ देखिए यहां से 140 के आसपास से हुआ और सीधा कितना गया तकरिबन 300 है ना मतलब double तो सारे हुआ है वह तो छोड़ दीजिए और उसके बाद एक धीरे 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 घिरावट आई है और यह है साड़े दस बजे का candle साड़े दस बजे का candle है और साड़े दस अलग-अलग strategies है मेरे दिमाग में यह आया है कि बाद जैसे खुलता है तो साड़े दस बजे के बीच में आपको एक signal देगा मेरे को एक signal देगा हो कि मैंने low बनाया है आप अपना एक दो percent profit ले सकते हैं ठीक है मैं इसलिए यह point चुना हूँ मतलब इस तरह का graph चुना हूँ जो उपर जाए और एक low बनाये 9 बज के 45 मिनिट से लेकर 10 बज के 30 मिनिट के बीच में इस तरह का जो भी low बनाएगा बाजार चाहिए करे कही पर भी हो उपर हो नीचे हो उससे मतलब नहीं है मैंने बता आपको बाजार उपर है लेकिन put side में कोई भी इस तरह का graph नहीं बन नीचे आना चाहता हूं तो वह एक pattern जरूर बनाता है अगर बाजार यह कहता कि मैं नीचे आना चाहता हूं तो यह put का chart है यह पूरा के पूरा put का chart है बाजार एक इस तरह से कोई pattern जरूर बनाता है यहाँ पर है ना इस तरह से जैसे यह gap open हुआ फिर इस तरह से कोई pattern बना यहां पर और बाजार जैसे ही यह बताएगा हमको कि नीचे वह आना चाहता है तो यहां से पूट की कीमट बढ़ेगी ना तो यहां से उपर तेजी दिखाए देने लेगी लेकिन इस चार्ट में ऐसा कुछ है नहीं ना यह तो चार्ट पहले से उपर ही है बाद में नीचे आ पास और यहां से जिसने भी मतलब मैंने तो खरीदारी की थी और मुझे मका मिला क्यूंकि यहां पर मैं without stop less खरीदारी करने में ज्यादा और करता हूँ कि एक ऐसी टेकनिक में ढून के निकाल लेता हूँ जिसमें मुझे stop loss तो मैं खेर लगा लेता हूँ लेकिन hit ना हो तो मैंने देखा कि यह बाजार में ऐसी जगह ढून दो जहां से gap up ओपन हो और थोड़ा-थोड़ा-थोड़ा उसमें profit booking आये प्राफिट बुकिंग आये और बाजार यह कॉल है आप इसे पूट में भी समझ सकते हैं मैं तो इसे पूट में भी समझ चुका हूं क्यूंकि जिस स्ट्राइक प्रैस को उपर जाना है तो वो क्या करेगी थोड़ा सा यहां पर प्राफिट बुकिंग दिखाएगी और वाप से उपर चला जाएगा है ना तो यह चार्ट का खेल है यह मतलब ऐसा नहीं है कि बाजार उपर जा रहा है तो पूट का देखिए बाजार नीचे जा रहा है तो कॉल में भी प्राफिट बुकिंग आ सकती है नीचे जा रहा है तो पूट में भी प्राफिट बुकिंग आ सक नहीं आने वाली है, वो इस तरह से दिखेगा, वो इस तरह से दिखेगा, इसमें कुछ भी आपको नहीं दिख रहा है, देखिए बाजार इस कैंडल से, इस कैंडल के बाद में बाजार यहां से गिरना चाहे था, लेकिन वो यहां से उपर चला गया है, तो यह कोई मतलब यह D-shape है यह सेफ गलत सेफ है हमार लिए यह हमारे मेरे फेवर का सेफ नहीं है मेरे फेवर के सेफ यह है या फिर आप graph कहे सकते हैं मेरे फेवर के graph यह है बाजार में उस particular strike price में तेजी हो और वो धीरे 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 नीचे आए और एक low बनाए और यहां पर मुझे मौका दे और मैं एक के दो परसंट हाला कि यहां से वो तक्रिबन दस परसंट प्रॉफिट दिया है लेकिन मैंने एक ही परसंट दिया है मेरा तो यही है कि भाई कम खाओ और सुरक्षित रहाओ तो यह जो मेरा experience है यह अगर आपको अच्छा लगता है तो मेरी वीडियो को मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए